गणित के सूत्रों और नियमों में बीजीय व्यंजकों का प्रयोग करना। मिथ्या धारणाएँ। आज हम देखेंगे गणित के सूत्रों और नियमों, यानी formulas and rules of math में बीजीय व्यंजकों, यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस के प्रयोग से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। कुछ उदाहरणों से हमने इस विषय को अच्छे से जाना। अब आइए इससे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ समझें। संख्या प्रतिरूपों के व्यंजक बनाने और उन्हें हल करने में अक्सर कुछ गलतियाँ हो जाती हैं। आइए एक उदाहरण से इसे समझते हैं। यदि आपके पास ए टॉफियाँ हैं और आपके भाई के पास आपसे दुगनी टॉफियाँ हैं, तो अगर आपको हर एक मिनट चार-चार टॉफियाँ और मिलती जाएं, तो चौथे मिनट में आपके पास कुल कितनी टॉफियाँ होंगी? अब अगर आपके पास ए टॉफियाँ हैं, तो आपके भाई के पास दो ए टॉफियाँ होंगी। जैसा कि हम जानते हैं कि प्रत्येक मिनट में आप दोनों को चार-चार टॉफियाँ और मिलेंगी, तो पहले मिनट के बाद आपके पास टॉफियाँ होंगी ए जमा चार, जिसे हम पहला पदमान कुछ इस तरह दर्शा सकते हैं। अब अगले प्रत्येक मिनट के बाद हमें चार टॉफियाँ और जोड़नी हैं, तो इस प्रकार दूसरा पद होगा ए जमा चार जमा चार, यानी ए जमा चार गुना दो बराबर ए जमा आठ। तीसरा पद होगा ए जमा चार जमा चार जमा चार, यानी ए जमा चार गुना तीन बराबर ए जमा बारह। और चौथा पद होगा ए जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार, यानी ए जमा चार गुना चार बराबर ए जमा सोलह। अतः आपके पास चौथे मिनट के बाद टॉफियाँ होंगी ए जमा सोलह। इस प्रकार एनवा पद होगा एक जमा चार एन। तो हम कह सकते हैं कि एन मिनट के बाद आपके पास टॉफियों की संख्या होगी ए जमा चार एन। यहाँ एन कुल मिनटों की संख्या को दर्शाता है। यदि आप इस व्यंजक में एन का मान एक, दो, तीन आदि रखें तो आपको प्रत्येक मिनट में टॉफियों की संख्या प्राप्त होगी। अतः टॉफियों का संख्या प्रतिरूप होगा ए जमा चार, ए जमा आठ, ए जमा बारह, ए जमा सोलह, इसी प्रकार ए जमा चार एन।
इसी प्रकार आपके भाई के पास पहले मिनट के बाद टॉफियाँ होंगी दो ए जमा चार, जिसे हम पहला पद मान कुछ इस तरह दर्शा सकते हैं। अब अगले प्रत्येक मिनट के बाद हमें चार टॉफियाँ और जोड़नी हैं, तो इस प्रकार दूसरा पद होगा दो ए जमा चार जमा चार, यानी दो ए जमा चार गुणा दो बराबर दो ए जमा आठ। तीसरा पद होगा दो ए जमा चार जमा चार जमा चार, यानी दो ए जमा चार गुना तीन बराबर दो ए जमा बारह। और चौथा पद होगा दो ए जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार, यानी दो ए जमा चार गुना चार बराबर दो ए जमा सोलह। अतः आपके भाई के पास चौथे मिनट के बाद टॉफियाँ होंगी दो ए जमा सोलह। तो हम कह सकते हैं कि एन मिनट के बाद आपके भाई के पास टॉफियों की संख्या होगी दो ए जमा चार एन। ध्यान दीजिए कि शुरुआत में आपके भाई के पास आपसे दुगनी टॉफियाँ थीं, परंतु प्रत्येक मिनट आपके भाई को आपके जितनी ही टॉफियाँ और मिलीं जिनकी संख्या चार है। कई बार बच्चे प्रत्येक मिनट की टॉफियों को भी दुगना कर देते हैं, जिससे उन्हें पहला पद कुछ इस प्रकार प्राप्त होता है, दो ए जमा चार गुना दो, यानी दो ए जमा आठ, जो कि गलत है। सिर्फ ए को दो से गुना करना है, न कि एन को। तो सही प्रतिरूप के अनुसार आपके भाई के पास टॉफियाँ होंगी दो ए जमा चार, दो ए जमा आठ, दो ए जमा बारह, दो ए जमा सोलह, इसी प्रकार दो ए जमा चार एन। आज हमने देखी गणित के सूत्रों और नियमों में बीजीय व्यंजकों के प्रयोग से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएँ दूर हुई होंगी। धन्यवाद।